हालो दोस्तों कैसे हूँ आपका स्वागति त्रिपान स्टेडि सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं प्लस टू एन इस बोर्ड का चैप्टर फटी टू विराटा की पदमनी यह बहुत इंपोर्टेंट जो है उपन्यास है इसका जो लेखक है इसका जो पन्यास के रचता करता है वह बुद्दा वन लाल बर्मा यह उन्हें बहुत ही सहता के साथ इस की रचना किया है और इसमें नोने एक दागी कर्ण्या कुमुत के जीवन पर अधारीद जिसको दुर्गा देवी का अफतार माना जाता है उसके इर्द इर्द पूरे कहानी को रखा है और उने बताना चाहा है कि किस प्रकार जो है दागी कर्ण्या जो जो की दुर्गा की अफतार माने जाते है किस प् परनास को समझना पड़ेगा और इसके लिए आपको मेरे साथ बना रहना पड़ेगा लेकिस साथ में इस एप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेसा कहता हूँ जिसको आपको सोचना भी चाहिए विचार भी करना चाहिए और अमल भी करना चाहिए वह यह है कि ज वाले का जो मनोवन होता है वो बढ़ता है और आपके लिए अच्छा से अच्छा करने की सबेब कोशिश करता है तो लाइक जरूर कीजिए और लाइक करके मुझे पुरसाहिद कीजिए इससे मैं आपके लिए अच्छा से अच्छा है और और भी बेस्ट बना सकूँ और शेय वो मिल गया है तो वो आपके सुक्रियादा करेंगे और आपको अच्छा भी कहेंगे ठीक है और सब्सक्राइब करना इसलिए इंपोर्टेंट है कि आप वीडियो तब भेज होगे ना अपने दोस्तों के पास जब आपके पास ही पता लगेगा कि वीडियो उनके लिए है तो सब्सक्राइब एक ही क्लास के लिए वीडियो बनाता है ऐसा नहीं है दोस्तों यह जो है कई मानों में हर जगा जो है helpful है कि यह जो है 8th क्लास, 9th, 10th, 11th, 12th, CVAC के सभी चप्रों को जो है cover करता है प्लस जो है नाइस बोर्ड, 10th हो या plus 2 हो सभी सब्जक्टों को cover करता है प जिन बच्चों की जो problem होती है उनको भी solution करने के लिए तिरपान history center सदेव आगरसर है तो कहते हैं इतना helpful हो जाने के बाद भी अगर तिरपान history center को subscribe नहीं करते हो तो आप दूसरे बच्चों को भी help नहीं करता होगी तो सोचे मत विचार मत कीजिए अभी तिरपान history center को subscribe की कीजिए लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ इसको worship status में लगाईए ठीक दोस्तों यह तो था आपके लिए अब देखते हैं हमारे आज सलेवा सुने क्या है खंट तिरपन जिस राद अलमर्दाना की सेना में सलानिन वरोल में डोला डाला उस राद विराडा के राजा ने अपने भाईवंदों को इकटा करके लडाई की तयारी की बाहर निकल कर नवाव की सेना से सफलता पुर्बक लरना विराडा की सेना के लिए बहुत कटिन था प्रंतु से अपने जंगल पहार और माय विताब की धार का बड़ा मरोसा था और फिर हुआ कोई पहली ही लड़ाई नहीं थी मुक्य मुक्य लोग की बैठक हुई सब को विश्वासता की देव सीं समय पर सहता देगा सब जानते थे कि देव सीं पालर की और से आ रहे हैं परंतु सब की संकाती कि यदि इस नवाब की सेना बीच में परी तो राजा की सेना इस और आना बहुत कठिन हो जाएगा और यदि नवाब ने एक दास्ता विराटा को नश्ट करने के लिए भेज दिया और उसी समय नाम नगर के आकर्मन हो गया तो बहांकर समस्या उपस्तित हो जाएगी इस सब बातों पर विचार हुआ अधिकांस लोगों में लड़ाई का उस्सा था सवदर सिंग समयत भासा में बोल रहा था प्रंद देनता पुरुबक निश्ट से भरा हुआ था अंध में कुमुद के विराट में बने रहने की विशय में प्रश्ण पस्तित हुआ अधिकांस लोगों का धारना हुआ कि कुमुद को किसी दुसरे अस्तान पर भेज देना चाहिए सब्दल सिंग अपने निश्ट से निडग तक उसने कहा मैं फिर यही कहूंगा कि उसको यहां बने रहने में ही हम लोगों की कुशल है उन्हें वहां से हटाओ तो मुर्ती को हटाओ मंदिर को हटाओ कुजर सिंग वही था सभा में नहीं सभा से दूर मंदिर में प्रंतु वह कहते हैं कि हम दुर्गा की रक्षा करते करते अपना प्रान देंगे हम किसी के राजपाट से कुछ सरोकार नहीं है उन्हें सपत पुर्वक कहा है कि देव सिंग के साथ नहीं लरेंगे सबल ने का यह तो ठीक है प्रंतु जब देव सिंग को मालूम होगा कि कुजर तब हमारी बात पर उल से उनका विश्वास उठ जाएगा और वो अपना हाथ हम से खीच लेंगे नर्पति बोला तब जैसा आप चाहें करें प्रंतु वह अपनी शरण में हैं और यह समरन रहना चाहिए कि वो राजकुमार भी हैं किसी को भी सब दिन एक से एक नहीं रहत दोनों के समाने शत्रू से लड़ने में सहायक होंगे सुना है तोब अच्छी चलाते हैं मंदर में बना रहने देंगे वहां से वो तोब चलवाएंगे कोई हर्ज नहीं नर्पती सोच में पर गया कुछ चनबाद बोला कुमुद देवी विश्वास दिलाती है कि कुछ जर सिंग कभी दगार न करेगा छल उन्हें चुन नहीं किया है वो तोब चलाने का काम बहुत अच्छा जानते हैं खंड चौबन अलमदन की सेना ने विराड़ा को और दलीब नगर की सेना में राम नगर को अपना लक्ष बनाया लोचन सी मंदोर पर धाबा करना चाहता था प्रंतु देव सिंग की सपस्ट अग्याती की मंदोर पर आक्रमन करके खट नहीं को न बढ़ाया जाए यह उसके घर में घूसकर मार ना करें इसका समधान लोचन सींग को इस प्रकार मिला की दिली के बालसा बातीक अलाय को आत्मरक्षा समझकर तरह देदेगा प्रंतु शाही सुबे में घूसकर मार काट करने की चुनोती का रूप दे डालेगा उदर अर्मालाना तोब complicated तोपे दिलीब नगर के कई दस्तों के साथ मुटबेर हो गई, इस मुटबेर में दोनों दलों के अंचाह स्थानों पर मुर्चा बंदी करनी पड़ी, अलमर्दाना की सेना धनुष के कार में नदी किनारे किनारे राम नगर के नीचे तक बरकों में फैल गई, दिलीब नगर की सेना रामनगर और विराटा की हस्त गत करने के प्रैतन में इस मुर्चे बंदी का परतिकार करने प्रत्थम से ही विवश हुई ना तो अलमरदना नामनगर की टुकरियों से मिल पाता था और ना दिलीपनगर की सेना विराट में पहुच पाती थी रामनगर के गाट से विराटा और देव सींगे मुर्चे पर गोली बारी की जा रही थी प्रन्तु इतनी सिस्ता और अंजानेपन के साथ की हुआ बहुत कम हानी पुचा रही थी उदर विराटा के सेना को अपनी बेगोली सिती के कारण अधिक सुवाता था प्रंतु अनमर्दाना को रोक्ताम के सिवा वहां के भी गोल अंदाज और अधिक कुछ नहीं कर पा रहे थे दलिपनगर की तोपे रामनगर की गाड़े की डीला कर देने में कोई कसर नहीं लगा रही थी इस तरह लड़ते लड़ते कई दीन हो गए देव सिंग को चिंता हुई मंतराना के लिए एक दिन राजा जनारदन लोचल सिंग और कुछ और सरदार बैठे जनारदन ने का यदि मरदाना के पास और कुमुक आ गई तो बाशा में बाशा ने हम लोगो को बागी समझ कर दिल्ली से कोई बड़ा दस्ता भेज दिया तो बड़ी कटनाई होगी युद खिज गया है कोन जाने क्या होगा लोचल सिंग बोला क्या होगा आप अपने घर में बैठ कर जब तब करना हम अपनी निवट लेंगे इस बातों से काम ना चलेगा लोचल सिंग राजा ने कहा इस समय हम या निश्चित कर रहे हैं कि सिर क्या करना चाहिए लोटन सिंग ने उतर दिया मेरी समझ में तो यह आता है कि इधर उधर की हाथा पाई छोड़ कर बंडोर पर जोड हमला बोल दिया जाए तो अलमर्दाना को लेने के देने पड़ जाएंगे यह तो नहीं हो सकता जनारदन ने का राजनिती इस समय ऐसा करने में रोकती है देव सिंग बोला लोटन सिंग तुरंद बोला मुझे महराज जो आग्या दि उसके लिए तयार हूं परंदु केवल राजनिती विषधारों में लड़ाई के दापेज चिकने का उस्सा मेरे वी कल तुम्हारी सुर्त और दिलक्षन प्सुपिती की फिर प्रिक्षा है लोचन सिंग बोला क्या आग्या है कल राम नगड की गड़ में हम लोग प्रवेस कर लें राजनिका शब्द की जंकार सब लोग कानों में समा गई लोचन सिंगी आँखों से चिंगारी सिच यह चु नहीं लगाई आज नहीं बात कैसी पहली तो यह कि लोचन सिंग ने उत्तर दिया सैननी संचलन का काम आपके हाथ में न रहे और दूसरी यह कि मैं यदि मारा जाओं तो मेरी लास की मिटी विगारने न पावे उसकी खोच करके सास्त्र के अनुसार दा किया जाए नदी में न फेका जाए और न किसी गार में डाला जाए शुक्रिती है राजा ने प्रशन होकर कहा जनारदन मेरे साथ रहेंगे मैं अब इनके दस्ते का संचलन करूंगा खंड पच्पन विराटा की रक्षिसा द्रिंता के साथ हो रही थी दाग्यों ने अपने स्तानों को बचाने के लिए प्रान की होर लगा रखी थी घड़ी के वीतर आदमी बहुत अधिक नाते तोप भी थोड़ी ही भी थी तोपों के चाने वाले भी चतुर नाते थी और विश्वास था कि देवी उनकी सहता पर है नदी के पश्मी जो है तटवंती भरकोग में अलमर्दाना की सेना विराटा गड़ी पर आकरमन करती थी प्रंतूत वेताव की धार उसे विफल पनुरत कर देती थी देव सिंकी सेना की चपेट के कारण अलमर्दाना को व विराटा के थोड़े हैं बहादूरी दागी बहुत देर तक नहीं टिक सकते थी विराटा यूद में कुजड़ सिंक कोई अस्तान नमिल सका था सबदल सिंग की या धारनाती की कुजड़ सिंग को हरावल में या कहीं पर भी कोई मुख्य पत देने से देव सिंग कभी कर दिया कुजर सिंग का विराटा से निकल भागनास असंभव था सवदल सिंग को विश्वास था कि उसे वहां के बने रहने देने में देव सी अपरसन नहोंगे एक दिन कुजर सिंग ने राम द्याल को मंदिर के पास अचानक देखा चकित हो गया खस करा पहरा देते हुए कैसे प्रवेश पा गया उसकी पहली इच्छा यही हुई कि तलवार के बार समाप्त कर दे प्रंतु राम द्याल मुस्कराता हुआ उसी की और बड़ा कुजर सिंग अपनी इच्छा पूरी करने में हिचक गया राम द्याल ने कहा राजा मुझे साथ अपना सत्रु समझते ह हैं संभव है राजा की कलपना सही हो कुजर सिंग इस विजोर मतब बिरिंट्स हो गया और बिरिंचित बुरुद्ध राम द्याल ने और पाज आकर कहा प्रंतु आप और मैं समानने भाब से इस गड़ी की रक्षा की अकांशी हैं मैं अब महरानी की सेवा में नहीं हूँ राजा देव सी का संदेशा लाया हूँ रानी को किस दलदल में फशा कर चले आये हो कुजर सिंग ठोड़ता के साथ प्रश्न किया मैंने किसी को दलदल में नहीं फशाया है राम द्याल ने ठड़क के साथ उत्तर दिया मैं खुद उनके पीछे बहुत बरबाद हूँ राजा देव सी के नाते से आप भले ही मुझे अपना वैरी समझे परन्तु मैं आपके बैर के योगे नहीं हूँ कुजर सिंग ने एक चंद सोचा राम द्याल की बात पर उसे जरा भी विस्वास नहुआ पूछा क्या संदेश लाये हो कि छमा किया जाए तो कहना चाहता कि मेरा संदेशा यहां के राजा सब्दल सिंग के लिए ही है कुजर सिंग का भी जय गया बोला तब चलो उनके पास मैं साथ चलता हूँ किसी को भेज कर उन्हें यहीं बुलबा लीजिए सबके सामने जाने से संदेश के खुल कर फैल जाने का भय है राम द्याल ने कहा पास ही एक तोप लगी हुई थी गोलदास और सैनिक वहां निक थे कुजर ने एक सैनिक को बुला कर कहा यह मनुष्य सत्रुया मित पक्षका है अभी निशिंद नहीं हो सका है किस चन में इसे समझा जाए राजा से कुछ बात करना चाहता है उन्हें तुरंत यहां भेज द तो मैं इस पर तब तक पहरा लगाता हूं थोड़ी देर में वह सैनिक सवदल सिंग को लेकर आ गया राजा ने उतर वाली में पूछा क्या बात है वो बोला क्या मैं राजा कुजर सिंग के सामने कह सकता हूं राजा देव सिंग का संदेश है कुजर सिंग ने जंजला कर मै अब विराठा का सुब कांशी हूँ, अब जो विराठा के मित्र हैं वे मेरे मित्र हैं, जो उसके सत्रू हैं हुए मेरे शत्रू है सवदल सिंग बोला तुम अपना संबाद सुनाओ रामदाल ने कहा कल बरे जोर का अकर्मन आपकी गाड़ पर होगा अलमर्दाना की सेना का उसका ध्यान बटाने के लिए हमारे महराजा राम नगर पर बरे जोर का हमला बोलेंगे आप तो पोकी बाड का पक्का बंदोबस रखे खंड छपपन रात का समय था काली रात अकास में तारे टिम्टमा रहे थे पबन ने पेरों को चुम्र कर जोह सुला सा दिया था विताब अचेत पत्रों से निरंतन टकडा कर अनंत काल कल शब्द रच रच कर रह रह जाती थी कुजर सिंग मंदर की एक तोड की आर में यहां से मनदी की धार रामनगर की ओर से बह कर आई है कंदे से बंदुग लगाया अकेला बैटा था उससा था हिर्दे में अपुन बल परतित होता था मंदर की रक्षा के लिए मंदर की विबूती के लिए दिन के गोलिया पास से निकल जाती थी गोले धम से आकर धूल और कंकरों के विखर देती थी एक चोटी सी जगह उस यूद में सबदर सिंग ने दे रखी थी उसके उस राजकुमार ने बहुत समझा मुस्तहदी से अपने स्थान पर डटा रहता था चेबल प्राता काल मंदिर में दर्शन के लिए जाता था और एक इस अस्थान सी लगने लग गई थी परंत उस रात मन बेचैन था राम द्याल पिसाच है उसकी पिसाच शिक्ता को सब्दर सिंग नहीं समझता गुमती उसे बिलकुल नहीं पहचानती वो क्या आया है वो यहां क्यों आया है अवश्यल मर्दाना का वेदी है निस संदे कु करने की चिंता में हो कुमुत इस यूद का लक्ष है देव सी बचाने के लिए आ रहा है यदि इस समय मंदलिव नगर का राजा होता तो देव सी के पिक्षा कहीं अधिक परवलता और चतुरता के साथ यूद करता राजा नायक सिंग के वेरे से उत्पन एक हात भूमी के ल ये खुलनेम खुला साधन जुटा जुटाया करता था वही जो देव सी का सत्रू है और साथ ही विराटा के सब लोगों का और अवश्री विराटा जो है निवासी सुनी कुमुत की भी उसने मन ही मन सोचा मैं इसके कुछ चक्रों का निवारन कर सकता हूं करूंगा फिर भी ध्यान गया कुछ शिंग दबे पाउं गुफा की और गया गुफा में निवोड अंदकार था पत्तर से सटकर कुछ शिंग ने कान लगाया उस तमोराशी में केवल कुछ सांसे का सब सुनाई पड़ता था इस गुपा में वो देवी है कुछ शिंग ने सोचा कल्यान औ रूप सुगता और लवेन बर्दान और प्रेना की वो निदी उसका ठोर गुफा के भीतर कुछ शिंग और अधिक्द नहीं ठैरा उसका करतव इस निदी निदी की रक्षा का साथ संबन था लौट आया मन में कहा देवी को किसी का कोई सपना भी कभी आता होगा खंड संता दिलिपनगर और अवंडोर की सेना एक दुसरे पर बीनग बरा नर्सहार किये हुए तोपो और बंदुख दाग रही थी इकके दुखके सेनिक लर विगर जाते थे कभी कभी चोटी-चोटी टोलियों की बुटवेर भी हो जाती थी प्रंतु सो पचास हाथ भूमी उधर य जो है मुसावली के निकडवरती नालो में एकटे हो गए आगे क्या करना चाहिए इस पर सलाह होने लगी लोचल सिंग ने कहा है यही गड़े-गड़े मरना तो अब बिल्कुल अच्छा नहीं लगता हत्यार बिना चलाए ही कदाचित किसी दिन हेटो हो जाना पड़े तब जया देव सिंग ने व्यंग किया जैसी मर्जियों लोचन सिंग ने क्रोड़ता का लड़ाय के बहाने मर्वर करते रही है जब अर्मरदना की सेनत दुगनी चोगनी हो जाए तब घर चले जाईए देव सिंग का ठका हुआ चेहरा लाल हो गया सोचने लगा एक पल बाद बोले आज रात तक राम नगर पर अपना जंडा फरा सकेंगी लोचन सिंग उत्तर देने में जरा साश हिचका देव सिंग लोचन सिंग ने देनता के साथ कहा जनारदन जराफ कसे स्वर में बोला और आपको सरदार लोचन सिंग ने कहा मेरे साथी सरदार कुछ करने या मरने के लिए बहुत उतावले हो रहे हैं परंतु जनारद उत्रजित होकर कुछ कहना ही चाहता था कि देव सिंग ने कहा मेरा एक मतव्वे है लोचा सिंग क्या मर्जी है देव सिंग रामनगर पर सिग्र अधिकार कर लेने के लिए बढ़ना यम्राज को नौतानों के बराबर है प्रंतु अलमर्दाना अब धावा बोलने के पिक्षा यह भी कहीं ज्यादा अच्छा है रामनगर गड़ और तोपोज हा बांदेंगे वह क्या वेश रहेगा कोई देखेगा तो कहेगा कि मौत से लड़ने के लिए यमदूत आ जा रहे हैं खंड अंठावन दूसरे दिन संदय से पूर्व नित्य जैसी लड़ाई होती रही लोचान सिंग जितने सैनिक रामनगर पर आगमन करने के लिए चाता थ उससे उसने मिल गए उनके चेहरे पर उससा था या नहीं यह अंदेरे में नहीं दिखाए पर रहा था बिल्कुल पास के देखने वाला जान सकता था कि वह लोचान सिंग के साथ होने पर भी मुस्ट जैफुसफुसा आट में मिठाली कर रहे थे और मुस्कुराते भी थे नदी किनारे किनारे बिना पहचाने जाना असंभव था इसलिए अपने बर के वरेकों की सिद्धे से कभी तोर तक और कभी भूमी पर राम नकर तक चुप-चप जाना लोचन सिंग ने तै किया था राम नकर के नीचे पहुंचकर फिर आक्रमन करना था या मौत के मूँ मे गुष्ना था लोजाज सींगे नदी में उतरने के लिए कपड़े कसी पानी में जाने से पहले कुछ सोचने लगा पास करा एक सैनिक बोला दाओ जी देखते हो क्या हो कुद पर हो लोजाज सींगे ने कहा जो कुछ देखना है रामनगर्द में देखूंगा यहां देखने को रखा ही क्या है नदी का तैरना जो इस सुर्था काम नहीं है केबल बल का काम है नदी के वहाब के विपृत अंधेरी रात में तैरना बेड़ता का भी काम था और खास तौर्छ से उस समय जब किनारे पर शत्रुबंदों के दा प्राक्रिति को प्राजित करना सहज ना था टुक्रियां तितर वितर होकर इधर उदर चटानों पर बैट कर दम लेने लगी थोड़े समय पशा किसी पुर्ण निर्ने के अनुसार दिबलीप नगर की सेना की ओर से रामनगर के उपर आसाधारन रिती से कुलावारी सुरू हो थी प्रांतु दी बीच में तेज धार वाला पानी परता था और साथी इधर उदर विख्रे हुए थे एक नाव दिखाई दी लोचर सिंग ने अवाज दवा कर कहा पीछे पीछे आओ यहां स्थास की अवाज आगेच पीछे जल्दी हुई तेज बैती हुई धारा पर गो बचना असंबब होगा वह धारा के खिलाब बहुत बल लगाने लगा और धारा भी उसे जोड से जटकने देने लगी हाफ्ता हुआ लोचर सिंग धिरे से चिलाया क्या सब मर गए पास के चट्रान से चक्राते हुए पानी के चीरते हुए अकार एक व्यक्ति ने सपस्ट कह अभी तो सिर का कफन गीला भी नहीं हुआ है सावाश लोचर सिंग बोला कौन उत्तर मिला बुंदेला वह सिपाही किसी द्रिंता में इतराया हुआ था उस धरा के पार करके नाब के पास जा पहुँचा लोचर सिंग ने भी दुगना बल लगा दिया वह भी नाब के नीच बदूक नाल से उसे धकेल दिया वो नीचे गिर गया और थोड़ा सा बै गया तब तक लोचर से अधमका उसके हाथ भी वही क्रिया की गई लोचर सिंग भी नीचे से दसक गया इतने हो सैनिक आ गया और नाब पर चट गया लोचर सिंग और कुछ cách पाही ही नाम आम सा दालने से रस्वे में बंदी हुई नाव डगमगा उठी दो सिपाई जो बंदूग के लिए तयार थे चला ना पाए लोचल सिंह उन्हें तलवार से असमर्थ कर दिया लोचल सिंह और उसके सिपाईों के नाव में इतनी बंदूग मिली ले ली और अपने पास की पिस्टॉल पेरे पोच कर भर ली बोड़े सुगला कर और उन्हें भली बांती चिपा कर किले की योर आड़े लेती हुई या टुकडियां बड़ी ऊपर तोप आग उगल कर दिलिपनगर की सेना को जवाब देने लगी थी कभी कभी आग की चादर सितन जाती थी आगे चलकर उस फाटक पर बाढ़ लगाने के पिक्षा उस पर जोड कहला बोलना अच्छा होगा लोचे सिंग ने करवे कंड से कहा या गलत करवाही होगी जो कहता हूं सो करो तुम अकेले फाटक पर जाकर चिलाओ वह सैनिक बिना कुछ कह सुने तुनंत फाटक की और दिवार को किनारे क की आग्या हो लोजा सिंग जरा सेहमा मौत की छाती बसावार सैनिक को कि इस बात के वितर किसी लाने की छाया देखकर वह जरा सा लजिद भी हुआ बोला हम सब वहीं चल रहे हैं इतने में वह वाचाब सैनिक फाटक के पास पहुँच गया तोपो के उस गुम घुम्धाम यावाज खूब मुची करके चिलाया खोलो हम आ गए फाटक बसना राम नगर की सेना की योद्धा तेव घवराए इधर बंदूग दाग घवराहत पर गए उसी समय लोचन सिंग और उसकी साथी ने फाटक के पास आकर जोर से सोर गुल किया कुछ बंदूग भी दागी व वितर की और हटे लोचन सिंग और उसकी साथी कमद की सीड़ी लगा कर दिबार पर चड़ गए वितर गम सान यूद होने लगा बंदू तमोचल लडाके और तलवार रिखनके लगी राम नगर बालो का नधेरे में यह जान ना पड़ा कि दूसरी और से कितने सैनिक घुस हैं फाटक खुल गया और राम नगर सेना में भागदर मच गई छोटी रानी लड़ती भी फाटक से निकल गई दिलिपनगर की सेना ने जोस के साथ जय जयकार किया राम नगर में बहुत कम लड़ा के भागने से बचे जो नहीं भागे थे उन्हें हतियार डाल दिये लोच अपनी सिपाही ने लोचन सी से कहा दाव जी फाटक बंद कर दीजिए अपनी सेना को जय जयकार सुना कर बुलाईए नहीं तो यह विजय अकारस्त रह जाएगी लोचन सिंगी ने पूछा तुम्हारा नाम कफन सिंग बंदेला लोचन सिंग ने कोई प्रसुत्तर नहीं कि दीजिए फाटक बंद ल१वर कर देव सीं का जय जयकर करता रहा दिलिपनगर तेव सीन क्योंद को न मालुम होने पाया कि देव सीं ने कभ और कहां से गाड में प्रवेश किया है। थी पर बड़ी रानी मिल गई उन्हें कैद कर लिया गया रामनगर के पतन के बाद पतरखान को राजा देव सींक अधिकार विक्रित कर लिया प्रंतु राजा ने उसे रामनगर में ससेने रहने का अफसर नहीं दिया वेतावा के पुर्वी किनारे पर ही प्रवत्तर रहने की कहा जिसे अफशकता परने पर उसकी सेना का उप्योग किया जा सके बड़ी रानी को अपनी मुरुखता पर बड़ा पस्तावा था राजा ने चामा दे दी दृष्टी जरूर उन पर काफी रखी रानी ने इस नजरबंदी को ही बहुत गनिम समझा विजय की रातरी के लोचल सिंग ने कहा माराज यदी अप राधियों को दंड न देंगे तो विजय पर विजय बेकार होती चली जाएगी जनारदर अफसर पाकर मस्कुराया बोला दाव जी यह प्रशन से ना पती नहीं राजनेतेगे की सुलक करते हैं लोचल सिंग को किसी बहस का समरन हो आय राजा ने बोला राम नगर की जागीर कब और किसे दी जाएगी जनारदर बोला चमंडर राह लोचन सिंग के सिवा उसे कोन पाएगा माराजा ने उसी समय तैय कर दिया था कुछ और निने उसके विजय में नहीं करना था मुझे तो चिंता छोटी रानी की है उन्हें तु पुरी रानी को जो कोई क्याद कर लावेगा उसे सत्मोरे निनाम में दी जाएगी जनादर खुजी के मारे उचल परा बोला सौ मोरे महराज के दिन ब्राम मंजनादन की और से भी दी जाएगी राजा हसपरा एक चन बात बोला राम नगर की जागीर का सिरोपाव चमुन्दा राय लोचन सीग को इसी समय दे दिया जाए सर्मा जी लोचल सिंग ने वारीक हो लेकर कहा यदि मुझे मिल सकती होती तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं महराजा के लोटा देता प्रंतु वह मुझे नहीं मिलना चाहिए क्यों राजान जरा विवस के साथ पूछा उत्तर मिला इसलिए कि मैंने राम नगर नहीं जीता है तब किसने जीता है जनादर का प्रशन किया लोजल सी ने कहा उसका सपून सुरे मेरे एक सैनी को है राते कारण उसका नाम नहीं पूछ पाया वह जीवित अवश्य प्रंतु अंदेरे में ना मालूम कहां चला गया उसकी खोज करवाई जाने चाहिए मर गया हो तो उसके घर में जो कोई हो उसे या जागिर दे दी जा राजा ने सहज रीती से समती प्रगट की यदि सबकी समती हो तो मैं यह चाहता हूँ कि रामनगर का कुछ भाग पतरखान के पास रहने दिया जाए अब यह सरनारगत हुआ है इसलिए बिलकुल बेदखल न किया जाए लोजल सींग ने निरग पेक्ष भाव से का हमारे उस सेनी का पता महराज पहले लगवाएं तब रामनगर का कोई एक टुकड़ा पतरखान को या किसी को दे राजा बीना संते से बोला लोजल सींग तुम्हें उस सिपाई ने कुछ तो अपना नाम बताया होगा बतलाया था महराज लोजल ने उत्तर दिया प्रंतु वह नाम ब इसी तरह के वित्तु के नाम रखते हैं लोजल सिंग गंभीर स्वर में बोला यदि मेरी सेना में सब सेनी कुछ कफन सिंग से रेखी हो तो आपको घर घर चमुंडा राय के उपादी ना बाठनी परे राजा ने पूछा क्या तुम उसका स्वर पहचान सकते हो राजा ने जनादर ने चड़ के साथ कहा देवी सिंग खुब हसक कर बोला महराज का नहीं कफन सिंग उंदेल का लोजल सिंग समल गया गंभीर होकर बोला तब आप जागिर चाहे जिसे भी दे सकते हैं तीन चौथाई लोजल सिंग को और एक चौथाई पतर खान को यदि वह सभी भक बना रहा तो बिराट की पदमनी में आगे क्या हुआ अगला खंड जो है हम आगे पार्ट में करेंगे तो आप बने रहे तिरपान स्टेडी सेंटर के साथ और समझते रहे बिराट की पदमनी इसी के साथ जो है दोस्तों हमारा टोपिक आज खतम हो रहा है ठीक है अगर के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो डालूँगा उसका नोटिफिक्रिशन जो है समय समय पर आपको प्राप्त होता रहेगा अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा अगर आप दुबारा से तिरपान लिखिएगा तो जो है वो तिरपस कर देगा ठीक है जो आप गुगल प तिरपान से जो है बहुत हल्फूल है क्योंकि यह आपके एट क्लास नाइन, टेंथ, ऐलेवन, ट्वैल्थ जो आर्ट के सब्ज़गर करता ही है प्लस जो है यह नई स्विबोर्ट के जो है टेंथ प्लस टू को भी कवर करता है साथ में विए जो है फॉस्ट यह से लेकर सि तरह के वीडियो बनाऊंगा जो आपको फैदा पहुंचाएगा एक्जायम के तोर पे मैं आपको पेपर भी आपको सुलुशन करके दिखाऊंगा जो आपके लिए फैदे मन रहेगा अगर नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा मनोबल घटेगा तो हो सकता है कि आपको फिर दुबारा मैं नहीं वीडियो बनाऊं और आपको फैदा ना पहुंचाओं तो अभी भी नहीं सोचिए मेरा जितना आप फैलाईएगा जितने दुसरे बच्चों के साथ सेयर कीजिएगा उतना जो है मैं आपके लिए कारे करने में अगरसर रहूंगा ठीक है दोस्तों इस जितना झाल साथ सब्साथ में आपके लिए भी नहीं है